नमस्कार दोस्तों, पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस के डेली एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। देखिए, पहला जो आर्टिकल है वो है when Twitter was in the right. एक ये जो आर्टिकल है ये सेक्शन सिक्सटी नाइन ए जो इम्पोज किया था सरकार ने, जिसके चलते फार्मर प्रोटेस्ट से रिलेटेड कुछ अकाउंट्स को पहले ट्विटर ने बैन किया, फिर उस बैन को हटा दिया, फिर गवर्नमेंट का प्रेशर आया तो फिर से बैन किया। तो ट्विटर ने जो किया वो सही किया या गलत किया, उसके रिस्पेक्ट के में आज के एडिटोरियल में दो आर्टिकल्स है। एक तो ये वाला आर्टिकल है, दूसरा आर्टिकल जो उसके रिस्पेक्ट में आज के एडिटोरियल में है वो ये है, fuzzy law unclear jurisprudence trampled rights. इन दोनों में से मैं ये पर्टिकुलर आर्टिकल आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ बहुत ही स्पेसिफिक और अच्छे पॉइंट्स बता रखे हैं ऑथर ने। इस आर्टिकल को बेसिकली गौतम भाटिया जी ने लिखा है, एक दिल्ली बेस्ड लॉयर है ये। Fuzzy law unclear jurisprudence jurisprudence and trampled rights. ये इसके अलावा जो ये दूसरा आर्टिकल छपा है इसको मैं इसलिए नहीं डिस्कस कर रहा हूं, बेसिकली यहाँ पे थोड़ा क्रूड तरीके से सरकार की बुराई करना, तो इस प्रकार के आर्टिकल्स को मैं स्किप करता हूं। जहां पे कहते हैं ना कि स्टैटिस्टिकली करेक्ट तरीका बताया जाता है सरकार को क्रिटिसाइज करने का, वो मैं आपके साथ जरूर डिस्कस करता हूं। तो ये मैं देखेंगे हम लोग यहाँ पे कि ट्विटर ने यहाँ पे जो किया वो कैसे सही हो सकता है। ठीक है भाई। उसके बाद ये एक आर्टिकल जर्नलिज्म से रिलेटेड हर मंडे छपता है, तो उसको मैं स्किप करता हूँ, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है opening up the vaccine market. यहाँ पे जो ऑथर है वो बहुत अच्छे पॉइंट बता रहे हैं चिरंतन चटर्जी जी कि इंडिया में अभी के लिए दो वैक्सीन अवेलेबल है, कोवैक्सीन और कोविशील्ड। उसके चलते इन दो वैक्सीन की एक मोनोपोली सी सिचुएशन बन रही है। बेहतर यह रहेगा कि इंडियन मार्केट को बाकी वैक्सीन के लिए ओपन किया जाए, जैसे फाइजर के लिए ओपन किया जाए, मॉडर्ना के लिए ओपन किया जाए, जो स्पुतनिक है रशिया की वैक्सीन उसके लिए ओपन किया जाए। और कहीं ना कहीं सरकार का स्टैंड कुछ ऐसा दिख नहीं रहा कि ये सारी वैक्सीन इंडिया के मार्केट में एंट्री मार पाए। तो उसके रिस्पेक्ट में इन वैक्सीन का इंडिया के मार्केट में एंट्री मारना क्यों जरूरी है, उसके रिस्पेक्ट में कुछ प्रॉपर स्टैटिस्टिक्स उनको इस आर्टिकल में डिस्कस किया है, उसको देखेंगे। फिर a disengagement deal better than expected by Sujan R Chinoy ji ने इस आर्टिकल को लिखा है। द हिंदू में से बहुत कम आर्टिकल्स होते हैं जहां पे सरकार की तारीफ की जाती है। इस आर्टिकल में सुजन साहब ने सरकार की क्लियर कट बहुत तारीफ की है। Sujan R Chinoy ji former ambassador हैं और निगोशिएटर हैं इंडिया चाइना बाउंड्री इश्यूज पे। He is currently director general Manohar Parrikar Institute for Defence Studies and Analysis. तो भाई कहीं ना कहीं ये एक ऐसी पोस्ट पे पहले बैठ रखे हैं कि इंडिया चाइना रिलेशंस के बारे में इनको बहुत कुछ पता है, और ये काफी तारीफ कर रहे हैं इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट की जो पैंगोंग सो पे इंडिया चाइना के बीच में डिसएंगेजमेंट के लिए हुआ है। तो ये कौन से बेसिस पे इस एग्रीमेंट की तारीफ कर रहे हैं, इस बात को भी यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। फिर भाई बूस्टिंग कॉन्फिडेंस, यहां पे बात की जा रही है कि हमारे यहाँ पे कोरोना के जो डेली केसेस हैं इन्फेक्शन के और प्लस कोरोना की वजह से जो डेथ्स हो रही है पर डे, वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। उसके चलते हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, अच्छी बात है ये। लेकिन कहीं ना कहीं वायरस अभी खत्म नहीं हुआ है, उसके साथ डील करने के लिए हमें अलर्ट रहना पड़ेगा। तो इसके लिए तीन चार पॉइंट्स बताए गए हैं, इन पॉइंट्स को देख लेंगे। और फाइनली बात करेंगे एंडलेस वॉर। ये जो येमेन में सीरिया, ये येमेन का जो सिविल वॉर है, सऊदी अरेबिया ने जो हौदी रेबल पे अटैक कर रखा है येमेन में, उसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बताई गई। वैसे तो इसके रिस्पेक्ट में मैं एक वीडियो ऑलरेडी बता चुका हूँ, जब मैं इस आर्टिकल को डिस्कस करूंगा तो उस वीडियो का रेफरेंस भी आपको दे दूंगा। और यहाँ पे बहुत से पॉइंट्स रिपीटेड होने वाले हैं जो मैंने उस वीडियो में कवर किए और बहुत से पॉइंट्स थोड़े नए भी हैं, तो इसको डिटेल में एक बार और देख लेंगे। तो ये है टोटल पांच आर्टिकल्स जो मेरा टारगेट है कि मैं आज के एडिटोरियल्स में आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर मान लीजिए ज्यादा टाइम चार आर्टिकल्स में बीत जाता है तो एक आर्टिकल मैं अलग से आपके लिए बना दूंगा। चार आर्टिकल्स तो देखिए डिस्कस होंगे ही होंगे, इस वीडियो में कोशिश करूंगा कि पांच के पांच आर्टिकल्स डिस्कस कर लूं। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप मेरी हेल्प भी कर सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। आपको अगर इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स जवाब दूंगा। ज्वाइन बटन अगर हो सके तो जरूर दबाइए, क्योंकि आपकी N C E R T six to twelfth Laxmikanth और स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री में फ्री ऑफ कॉस्ट कवर करवा रहा हूँ, तो आप हेल्प कर सकते हो बटन दबा के। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं कैसे, opening up the vaccine market. The elements of free market, competition, choice and prices will help advance social welfare. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? इंडिया के वैक्सीन प्रोसेस की बात की जाए तो लगभग चार हफ्ते शुरू हो चुके, चार हफ्ते बीत चुके हैं इंडिया के वैक्सीनेशन प्रोसेस को शुरू हुए। पिछले चार हफ्तों से कोविड नाइनटीन की वैक्सीन कोविशील्ड और कोवैक्सीन को इंडिया एडमिनिस्टर कर रहा है। अगर बात की जाए तो इन पहले चार हफ्तों में हमारे देश में लगभग आठ मिलियन लोगों को ये वैक्सीन दी गई है, which is around zero point six percent of the population. ये लोग ज्यादातर हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं जिनको ये वैक्सीन दी जा रही है। हेल्थ वर्कर्स के लिए ऑलमोस्ट मैंडेटरी से कर रखा है, हालांकि वॉलेंट्री है ये, हेल्थ वर्कर्स ना चाहे तो ना ले वैक्सीन को, और जिस लेवल पे सरकार ने सोचा था कि वैक्सीन लेंगे लोग, उस लेवल पे तो देखिए नहीं ले रहे हैं। अब सेरो प्रेवलेंस सर्वे हुई अभी तीसरी, और तीसरी सेरो प्रेवलेंस सर्वे में यह सजेस्ट किया गया कि some four hundred million people already have antibodies against SARS C O V two virus. four hundred million मतलब चालीस करोड़ लोग, यानी कि इस हद तक कोरोना का इन्फेक्शन इंडिया में फैल चुका है कि ऑलमोस्ट चालीस करोड़ लोग तो कोरोना वायरस से ऑलरेडी इन्फेक्ट हो चुके हैं। हर्ड इम्यूनिटी का लेवल कितना है तो साठ से सत्तर परसेंट बताया जाता है हर्ड इम्यूनिटी का लेवल। अगर अब तक आपको हर्ड इम्यूनिटी नहीं पता है, मैं फिर से बता देता हूं कि मान लीजिए सौ लोग हैं, अब अगर कोई वायरस फैल रहा है इन सौ लोगों के बीच में, अगर साठ से सत्तर लोगों को ये वायरस हो जाता है तो जो लोग वायरस के सामने कमजोर होंगे, जिनका इम्यूनिटी सिस्टम, वो तो देखिए मर जाएंगे। जो जिंदा बचेंगे वो इसलिए जिंदा बचेंगे क्योंकि उन लोगों का जो इम्यूनिटी लेवल है वो उस वायरस को हरा चुका है, और जब उनका इम्यूनिटी लेवल उस वायरस को हरा चुका है तो वो वायरस आगे नहीं फैलेगा। तो बाकी जो तीस से चालीस प्रतिशत लोग बचे हैं ना, उनको कुछ नहीं होगा। इसलिए अगर sixty to seventy percent of the population infect हो जाती है किसी एक वायरस से, तो बाकी चालीस से तीस परसेंट इन्फेक्ट नहीं होंगे क्योंकि हर्ड इम्यूनिटी आ जाएगी। जिसको मरना है उस वायरस से वो मर जाएगा, और जो जिंदा बचा है उसके इम्यूनिटी लेवल ने उस वायरस को हरा दिया है तो वो जिंदा बच गया। समझ गया बात को? तो अगर वो उसके इम्यूनिटी लेवल ने उस वायरस को हरा दिया है तो वो बाकियों को इन्फेक्ट नहीं करेगा। ठीक है भाई। तो मान लेते हैं कि ट्रू हर्ड इम्यूनिटी साठ परसेंट पे होती है और हमारे देश की आबादी है लगभग एक पॉइंट तीन बिलियन, एक सौ तीस करोड़। तो इस एक सौ तीस करोड़ का साठ परसेंट कितना होगा? सात सौ अस्सी मिलियन, यानी अठहत्तर करोड़ लोग। यानी इंडिया में अठहत्तर करोड़ लोगों के अंदर एंटीबॉडीज अगर आ जाएं तो हम कह सकते हैं कि हम हर्ड इम्यूनिटी पे पहुंच गए। अभी बात यह है कि अठहत्तर करोड़ के अंदर ये जो हर्ड इम्यूनिटी है वो नेचुरली भी आ सकती है और वैक्सीन के थ्रू भी आ सकती है, एंटीबॉडी होनी चाहिए उसके अंदर। अब जिसको इन्फेक्शन हो गया और जिसकी इम्यूनिटी ने उस इन्फेक्शन को हरा दिया उसके अंदर तो एंटीबॉडी आ गई, कुछ लोगों के थ्रू अंदर वैक्सीन से आ गई। ठीक है भाई। अभी के लिए बोला जा रहा है कि चार सौ मिलियन यानी चालीस करोड़ लोग की इम्यूनिटी ऑलरेडी इस वायरस को हरा चुकी है। तो अगर सात सौ अस्सी मिलियन पे यानी अठहत्तर करोड़ पे हर्ड इम्यूनिटी है और चार सौ मिलियन हम ऑलरेडी पहुंच चुके हैं चालीस करोड़, तो मतलब तीन सौ अस्सी मिलियन, अड़तीस करोड़ लोग अभी भी ऐसे हैं जिनको वायरस का इन्फेक्शन हो सकता है। ठीक है ना भाई। वो अलग बात है कि वायरस का इन्फेक्शन होने के बाद उनकी इम्यूनिटी उसको हरा दे, वो अलग चीज है। लेकिन क्या इन अड़तीस करोड़ लोगों को बिना वायरस का इन्फेक्शन किए बचाया जा सकता है? क्या ये पॉसिबल है कि इनको वैक्सीन देके इनके अंदर पहले ही एंटीबॉडी पैदा कर दो ताकि भाई आगे वायरस का इन्फेक्शन इनके प्रति ना के बराबर हो? ये पॉसिबल अभी होता नजर नहीं आ रहा है। क्यों नहीं नजर आ रहा है? क्योंकि लोगों के अंदर वैक्सीन हेजिटेंसी है। लोग बहुत फोर्थ कमिंग होके सामने वैक्सीन लेने नहीं आए हैं। लोगों का भरोसा नहीं आ पा रहा है, ना वैक्सीन में ना ही सरकार में। कहीं ना कहीं ना लोगों का वैक्सीन में भरोसा है ना सरकार में भरोसा है। इसकी एक वजह यह बहुत बड़ी है कि कोवैक्सीन को जिस प्रकार से इमरजेंसी यूज अप्रूवल दिया है सरकार ने, सबका डाउट सरकार के ऊपर आया है। और जिस रेट पे अभी के लिए वैक्सीनेशन हो रहा है कि पहले चार हफ्तों में केवल भाई zero point six percent of the Indian population को वैक्सीनेशन मिला, अगर आप इस स्पीड से चलो तो भैया अगले सैंतालीस महीने लगेंगे, सैंतालीस मंथ्स, ऑलमोस्ट चार साल लगेंगे सबके अंदर, मतलब टोटल हर्ड इम्यूनिटी लेवल लाने के लिए। यानी कि जो तीन सौ अस्सी मिलियन लोग बचे हैं ना, इनको पूरी तरीके से इम्यूनाइज करने के लिए सैंतालीस मंथ्स, ऑलमोस्ट चार साल और लग जाएंगे।
अब यहां पे एक बहुत बड़ा सवाल उठता है कि सरकार वैक्सीन के केस में फ्री मार्केट सिस्टम को लेके क्यों नहीं आ रही है। फ्री मार्केट सिस्टम मतलब कि क्या केवल कोवैक्सीन और कोविशील्ड दो ही ये वैक्सीन बची हैं? हमारे देश में कहीं ना कहीं सरकार जो भी वैक्सीन को वैक्सीनेशन के लिए लेके आ रही है उनके प्रति लोगों का उतना भरोसा नहीं आ पा रहा है, खासकर कोवैक्सीन के प्रति नहीं आ पा रहा है। तो दो तीन चीजें सरकार कर सकती है, कोविशील्ड ज्यादा प्रोवाइड करे, या फिर एक काम करे कि जो बाकी वैक्सीन बन रही हैं जिनको बाकी देशों में ऑलरेडी दिया जा रहा है, फाइजर जैसी, मॉडर्ना जैसी, इनको ही मार्केट में लाया जाए। स्पुतनिक फाइव की बात की जाए, Sputnik five doctor Reddy laboratories India में डेवलप कर रहा है। कहीं ना कहीं एक चीज साफ साफ नजर आ रही है कि फाइजर, मॉडर्ना और स्पुतनिक फाइव जैसी वैक्सीन को इंडिया में इंप्लीमेंट किया जाए, इस चीज पे सरकार बहुत ज्यादा जोर नहीं डाल रही। और भी बहुत सी वैक्सीन है, जॉनसन एंड जॉनसन है, नोवावैक्स है, तो इस प्रकार की जो वैक्सीन हैं वो जल्दी मार्केट में आएंगी इस बात के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि सरकार उनको उस लेवल पे प्रमोट नहीं कर रही है। और खास बात दोस्तों ये कि इंडिया में एक बहुत बड़ा ऐसा तबका है जो अपनी जेब से अलग से पैसा निकाल के वैक्सीन ले सकता है। तो अगर कोई एक ऐसा तबका है जो कि कोवैक्सीन और कोविशील्ड नहीं लेना चाहता है, वो फाइजर, मॉडर्ना या स्पुतनिक फाइव जैसी वैक्सीन लेना चाहता है और उसके पास पैसे हैं तो उस वैक्सीन के लिए पे करने के लिए, तो भाई उसको वो वैक्सीन प्राइवेटली अवेलेबल होना चाहिए। पर सरकार कैसे ना कैसे करके ऐसा लग रहा है कि दूसरी वैक्सीन को मार्केट में नहीं आने की कोशिश करने दे रही, मतलब नहीं आने देना चाह रही। तो यहाँ पे एक्चुअली में सरकार चाह क्या रही है? सरकार हमारे इंडियन मार्केट को बाहर की दूसरी वैक्सीन के लिए ओपन अप नहीं कर रही। कोविशील्ड कोई इंडिया की वैक्सीन नहीं है, बट कहीं ना कहीं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने मिलकर कोविशील्ड को डेवलप किया है। और वही बात आप करो कोवैक्सीन की, तो कोवैक्सीन तो भारत बायोटेक की वैक्सीन है। इन दो वैक्सीन के अलावा बाकी जो वैक्सीन है दुनिया भर में जिनको अप्रूवल मिल रहा है, जो यूज हो रही है, उनकी इंडिया में एंट्री उस लेवल पे हो नहीं पा रही है। और इसके चलते बहुत सारे लोगों के दिमाग में डाउट आ रहा है कि क्या सरकार के लिए लोगों के हेल्थ और वेलफेयर से ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है कि कुछ ही प्रकार की वैक्सीन इंडियन मार्केट में यूज हो और बाकी वैक्सीन इंडियन मार्केट में अवेलेबल ही ना हो पाए, खासकर तब जब इन वैक्सीन के ऊपर बहुत सारे लोगों का भरोसा है और लोग अलग से पैसा देके इन वैक्सीन को लेने के लिए तैयार हैं। तो एक कंस्ट्रिक्टेड वैक्सीन मार्केट, क्या सरकार एक कंस्ट्रिक्टेड वैक्सीन मार्केट लेके आना चाहती है? जो कि बिल्कुल सही नहीं है भाई। लोगों के पास भी फ्रीडम होनी चाहिए कि वो अपने हिसाब की वैक्सीन से चुन सके। अगर सरकार को इस देश को एक पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाना चाहता है तो हर्ड इम्यूनिटी जरूरी है, और हर्ड इम्यूनिटी के लिए जितनी जल्दी वैक्सीन्स और वैक्सीनेशन का प्रोसेस कंप्लीट किया जा सके उतनी जल्दी अच्छा है। ये अलग बात है कि सरकार कोविशील्ड और कोवैक्सीन से इस प्रोसेस को पूरा करना चाहती है और लोग हो सकता है कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन को उस लिमिट तक ना लेना चाहें। अब देखिए चार हफ्ते हो चुके हैं, बहुत सारे लोगों को वैक्सीन मिल रही है। जैसे जैसे समय बीतता जाएगा हो सकता है लोगों के अंदर इन वैक्सीन के प्रति भरोसा बढ़ता जाए। अभी के लिए भरोसा उतना नहीं है, इसलिए बहुत सारे लोगों ने वैक्सीन जाके नहीं ली है। ठीक है भाई, उसके बाद यहाँ पे कुछ और पॉइंट्स बताए जा रहे हैं। ठीक है, यहां पे बात की जा रही है कि किस हद तक इंडियंस फ्री में ये वैक्सीनेशन का प्रोसेस कर सकते हैं। अगर आप बात करो यू एस जैसे देशों की, तो भाई यू एस जैसे देशों में सरकारों के पास इतना पैसा है कि वो वैक्सीन्स को अपनी पूरी आबादी के पास फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचा सकते हैं, बट इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में पूरी जनता के पास आप वैक्सीन को फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचा दो, भारत सरकार के पास इतना पैसा नहीं है। तो भले हेल्थ वर्कर्स को थोड़ा बहुत आप पैसा दे रहे हो, बाहर के देशों को थोड़ा बहुत पैसा आप दोस्ती में भेज रहे हो, आने वाले समय में जो पचास साल से बूढ़े लोग हैं या फिर जो यंग लोग हैं जिनको कोई दूसरी बीमारी है उनको वैक्सीन आप फ्री में अवेलेबल करा लो, लेकिन एक समय के बाद तो वैक्सीन के लिए लोगों को जेब से पैसा निकालना ही पड़ेगा। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अगर आप वैक्सीन की चॉइसेस को इंडिया में लिमिटेड रखोगे तो बहुत सारे लोग वैक्सीन लेने के लिए देश के बाहर चले जाएंगे, ठीक है ना। यू एस में एक ट्रेंड देखा गया है कि वहां के बहुत सारे सेलिब्रिटीज जा जाके वैक्सीनेशन करवा रहे हैं और अपनी फोटो अपडेट कर रहे हैं कि हमने वैक्सीनेशन करवाया है। इससे यू एस की जनता में कॉन्फिडेंस आ रहा है कि भाई अगर वैक्स हमारे सेलिब्रिटीज वैक्सीनेशन करवा सकते हैं तो हम लोग भी करा सकते हैं। इंडिया में इस तरीके के सीन्स देखने को नहीं मिल रहे हैं। जब तक इंडिया में शाहरुख खान, सलमान खान इस तरीके के लोग जाके वैक्सीनेशन करा के अपनी फोटो ऑनलाइन नहीं डालेंगे, तब तक लोगों को इंस्पिरेशन नहीं मिलेगा कि हाँ भाई ये वैक्सीन सेफ है। और आगे आने वाले समय में अगर कोविशील्ड और कोवैक्सीन के अलावा वैक्सीन की चॉइसेस इंडिया में नहीं बढ़ी तो हो सकता है बहुत सारे सेलिब्रिटीज यू एस ए या यूरोप जाके में वैक्सीन कराने लगे अपने आप को, इंडिया में वो वैक्सीनेशन कराए ही ना, वो काउंटर प्रोडक्टिव हो जाएगा। तो बेसिकली कुल मिला के सार क्या है इस आर्टिकल का कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन के अलावा जो बाकी वैक्सीन हैं उनकी चॉइस भी इंडिया में अवेलेबल होनी चाहिए। सरकार जिन वैक्सीन को प्रमोट करना चाहे केवल वही वैक्सीन अवेलेबल हो, ये सही नहीं है। ठीक है भाई। नेक्स्ट आर्टिकल है a disengagement deal better than expected, but cautious diplomatic and military planning and hawk like vigil by India will be needed for its implementation. देखिए इंडिया चाइना की यहाँ पे बात हो रही है। यहाँ पे जो ऑथर हैं सुजन आर चुनाय जी, वो कहीं ना कहीं इस डिसएंगेजमेंट डील को काफी अच्छा बता रहे हैं। दोनों साइड्स ने ग्यारह फरवरी को अनाउंस किया कि जो मैसिव आपका एंगेजमेंट हुआ है पैंगोंग सो पे इंडिया चाइना के बीच में, इसमें थोड़ा थोड़ा पीछे की तरफ जाएंगे। तो हमारे रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी ने पार्लियामेंट में खड़े होकर बोला कि भाई फेज्ड, कोऑर्डिनेटेड और वेरीफाइड मैनर में एल ए सी का डिसएंगेजमेंट होगा। इसके रिस्पेक्ट में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। कल शाम में मैंने इस वीडियो को अपलोड किया है, Pangong Tso disengagement is China again backstabbing India. यहाँ पे एस जयशंकर साहब के आठ प्रिंसिपल क्या हैं चाइना के साथ डील करने के लिए, इंडिया ने कौन से आठ ऐसे ब्रॉड प्रोपोजिशंस दिए हैं जिसके चलते इंडिया और चाइना की रिलेशनशिप डिसाइड होनी चाहिए। क्या चाइना इंडिया के अगेंस्ट एक लिमिटेड वॉर चालू करेगा, क्या इंडिया चाइना के अगेंस्ट एक लिमिटेड वॉर चालू करेगा, तो यहाँ पे Central Military Commission of China का रोल क्या है, इन सब चीजों के बारे में कल की मैंने इस वीडियो में बहुत डिटेल में बात की है। तो ये पैंगोंग सो डिसएंगेजमेंट वाली वीडियो को एक बार देख लीजिए जाके, आपको काफी आइडिया लग जाएगा कि इसमें क्या बात की जा रही है। ठीक है।
तो बेसिकली यहाँ पे जो पीसफुल रेजोल्यूशन हो रहा है, ये इसको काफी अच्छा बता रहे हैं ऑथर यहाँ पे। अगर आप बात करो इंडिया और चाइना के रिश्तों की, तो इंडिया और चाइना के रिश्तों को काफी नुकसान हुआ है रिसेंटली। मतलब अप्रैल के बाद चाइना ने मई में जो करना शुरू किया उसके चलते इंडिया और चाइना के रिश्ते बहुत लंबे समय से खराब होने लगे। गलवान वैली का इंसिडेंट हुआ पंद्रह जून दो हज़ार बीस का, और एक जो डिस्ट्रस्ट वाला एलिमेंट था इंडिया चाइना के बीच में वो बढ़ता ही चला गया। उन्नीस सौ पचहत्तर के बाद पहली बार एल ए सी पे जान गई, हमारे बीस जवान शहीद हो गए। चाइना वाले कितने मरे कुछ आइडिया ही नहीं है। अब यहां पे बहुत लंबे समय से इंडिया सीधे सीधे हाईलाइट करता आ रहा है कि नॉर्मल कंडक्ट ऑफ रिलेशंस के लिए क्या जरूरी है, और एस जयशंकर साहब ने भी जो आठ प्रिंसिपल्स बताए हैं ना, ये इंडिया की ऑफिशियल फॉरेन पॉलिसी है विद रिस्पेक्ट टू चाइना। तो अगर आप इन आठ प्रिंसिपल्स को याद रख सको तो काफी अच्छा है। चाइना ने अपने एंड से क्या किया कि फिंगर चार के आठ बीच में अपना तंबू गड़ा के बैठ गया। इंडिया वालों ने भी नहीं माना, अगस्त में कैलाश रेंज के ऊपर चढ़ गए और चाइना के साथ डील करने लगे। जो कैलाश रेंज थी, अगर ये पैंगोंग सो है तो इसके नॉर्थ बैंक पे फिंगर फोर से लेके फिंगर एट के बीच में चाइना बैठा था, और साउदर्न बैंक पे यहाँ पे जो कैलाश रेंज है इसके पर्वत की चोटियों को इंडिया ने कब्जा लिया। फाइनली यहाँ पे चीजें थोड़ी सी अच्छी होती नजर आ रही हैं। अच्छी होती इसलिए नजर आ रही हैं क्योंकि ऑलमोस्ट पूरे विंटर्स बीत गए हैं और कैलाश रेंज की इन पहाड़ियों को इंडिया वाले चढ़ के बैठे हुए हैं। इंडिया जब इस कैलाश रेंज पे चढ़ के बोला बैठा था तो उस समय पे जो चाइना के मिलिट्री स्ट्रेटजिस्ट थे, पता है क्या बोल रहे थे कि इंडिया वाले जम जाएंगे, इंडिया वालों के पास इतने लॉजिस्टिक नहीं है कि वो इस हिसाब की चीजें हैंडल कर पाए। बट जिस तरीके से इंडिया ने हैंडल की है, चाइना को भी ये बात मालूम पड़ गई है कि बहुत लंबे समय तक अगर ये स्टैंड ऑफ चला तो इस हद तक इंडिया चाइना के रिश्ते बिगड़ जाएंगे कि चाइना को ओवरऑल नुकसान भी होगा। चाइना को लगा था कि हार्श विंटर मंथ्स में हो सकता है इंडियन सोल्जर्स वापस जाएंगे, वापस जाने का तो देखिए कोई सवाल बैठता ही नहीं है यहाँ पे। इनफैक्ट चाइना के इस टैक्टिक के चलते इंडिया यू एस के रिलेशन बहुत अच्छे हो गए, क्वाड स्ट्रांग हो गया यहाँ पे, जो क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है इंडिया यू एस जापान ऑस्ट्रेलिया का, ये और स्ट्रांग हो गया। तो इसके चलते आगे आने वाले समय में अगर इस प्रकार के जो भी इंगेजमेंट्स हैं या जो भी स्टैंड ऑफ है ये आगे बढ़ते रहते हैं तो ओवरऑल ना चाइना को फायदा होगा और ना ही इंडिया को फायदा होगा। तो थोड़ा बहुत यहाँ पे अपनी इमेज को ठीक करने के लिए चाइना यहाँ पे एक प्रकार का अरेंजमेंट कर रहा है। लॉजिस्टिक्स की बात की जाए तो अपने साइड पे फिंगर फोर से लेके फिंगर एट के बीच में चाइना एक बहुत बड़ी सड़क बना चुका है, लेकिन इंडिया के पास उतने अच्छे लॉजिस्टिक नहीं है। इंडिया की जो थापा पोस्ट है फिंगर नंबर थ्री के पास, उसके आगे फिंगर नंबर फोर तक तो इंडियन फोर्सेस बैठे हैं, लेकिन जो फिंगर नंबर फोर पे इंडिया की पोस्ट है उसको फिंगर नंबर फाइव की हाइट पे बैठा हुआ चाइनीज सोल्जर्स देखता है। तो यहाँ पे जो इंडियंस है वो थोड़ा सा डिसएडवांटेज पे है विद रिस्पेक्ट टू चाइना। अभी के लिए जो पैंगोंग सो का डिसएंगेजमेंट हो रहा है उसमें इंडिया को फायदा यह है कि फिंगर एट के ईस्ट में सिरजाब बेस में जाके बैठेंगे चाइना वाले, और जो हमारी फिंगर थ्री पे थापा पोस्ट है, हम उस पोस्ट से पीछे नहीं हटेंगे। तो कुछ ये चीजें हैं जो कि इस पर्टिकुलर पैंगोंग सो वाले एग्रीमेंट को यहाँ पे अच्छी बता रही। कुल मिला के बोला यह जा रहा है कि जिस प्रकार से हमारी सरकार ने इस अरेंजमेंट को टेकअप किया है, इस पैंगोंग सो के डिसएंगेजमेंट वाले प्रोसेस को टेकअप किया है, ये इंडिया के फेवर में ही है। कहीं ना कहीं जो हमारे मिलिट्री निगोशिएटर्स हैं, कहीं ना कहीं जो हमारी सरकार का चीजों से डील करने का तरीका है, वो तरीका यहाँ पे बहुत अच्छा रहा है। इसके बारे में और जानने के लिए मैं फिर से आपसे सजेस्ट करूंगा ये L A C disengagement explain वाली वीडियो को जाके एक बार देख लीजिए, आपको काफी चीजें क्लियर हो जाएंगी। नेक्स्ट आर्टिकल जो मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा वो है boosting confidence. The government should ensure that available stocks of vaccine are used efficiently. यहां पे क्या बताया जा रहा है, देखिए सिंपल सी बात यह है कि कोरोना वायरस का जो इन्फेक्शन ट्रेंड है वो इंडिया में नीचे की तरफ जा रहा है। जो डेली नए केसेस हैं कोरोना वायरस के, वो आप कह सकते हो कि इस महीने में तीसरी बार दिन के दस हजार से कम केसेस आए हैं। अगर इंडिया में टोटल कोरोना वायरस के केसेस की बात की जाए तो दस पॉइंट नौ मिलियन केसेस हैं और कहीं ना कहीं इस महीने में आठवीं बार ऐसा हुआ है कि दिन में सौ से कम मौतें कोरोना वायरस की वजह से हुई हैं। एक जनवरी के फिगर की बात की जाए तो एक जनवरी को बीस हजार नए कोरोना वायरस के केसेस आए थे और इस महीने के एंड तक आते आते, यानी कि फरवरी मतलब जनवरी एंड आते आते लगभग दिन के ग्यारह हजार कोरोना वायरस के केसेस आने लगे। अब बात यहां पे यह है कि अगर वैक्सीनेशन की बात की जाए तो इंडिया में आठ हफ्तों में पहले पहले चार हफ्तों में सॉरी पहले चार हफ्तों में आठ पॉइंट दो मिलियन डोजेस ऑफ वैक्सीन दी गई है हेल्थ वर्कर्स को और फ्रंटलाइन वर्कर्स को। प्रॉब्लम यह है कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन के सोलह पॉइंट पाँच मिलियन डोजेस को खरीद चुकी है सरकार फ्रॉम मैन्युफैक्चरर्स। इन डोजेस में से आठ पॉइंट दो मिलियन डोजेस को एडमिनिस्टर किया जा चुका है हेल्थ वर्कर्स को। कुल मिला के बात यह कि सरकार जिस लेवल पे वैक्सीनेशन प्रोसेस को आगे बढ़ाना चाहती थी, वैक्सीनेशन प्रोसेस उस लेवल पे आगे नहीं बढ़ रहा था। सरकार ने क्या एक्सपेक्ट किया था कि जैसे ही दवाई आएगी, जैसे ही सरकार अनाउंस करेगी, लोग भागना शुरू कर देंगे, दौड़ना शुरू कर देंगे हेल्थ केयर सेंटर की तरफ से वैक्सीन लेना शुरू कर देंगे। प्रॉब्लम यह कि एक्चुअली में ऐसा हुआ नहीं है, लोग ना उतनी तेजी से भाग रहे हैं ना दौड़ रहे हैं। तो सरकार की जो प्रिपरेशन था वो तो अच्छा है, सरकार के पास वैक्सीन भी है, वैक्सीन को एडमिनिस्टर करने का इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, बट लोग उस लेवल पे वैक्सीन लेने नहीं आ रहे हैं। दूसरी बात, सरकार ने जो भी वैक्सीन बनाई है उसको डोनेट किया है नेबरिंग कंट्रीज को, और कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो बांग्लादेश हो गया, ब्राजील हो गया, मालदीव्स हो गया, नेपाल हो गया, यहाँ पे भारत की बनाई हुई वैक्सीन गई हैं, कोविशील्ड वैक्सीन गई हैं ज्यादातर, कोवैक्सीन नहीं गई, ज्यादातर कोविशील्ड गई है। अब बात यह है कि भारत सरकार के पास जितनी सप्लाई है वैक्सीन की और जितनी डिमांड अभी के लिए नजर आ रही है उनमें बहुत गैप है। सप्लाई वैक्सीन की ज्यादा है और डिमांड कम है। ठीक है भाई।
Saturday marks twenty eight days since the first doses of vaccines were administered. मतलब ये जो पिछला सैटरडे, अभी जो गया सैटरडे है दो दिन पहले, अट्ठाईस दिन हो गए, मतलब चार हफ्ते हो गए कि भाई पहला बैच ऑफ वैक्सीन दिया गया था और आठ पॉइंट दो मिलियन को दिया गया है। आगे आने वाले जल्दी ही समय में जो पचास साल से बूढ़े लोग हैं या वो लोग जो यंग है बट उनको कुछ बीमारी है, उनको भी वैक्सीन देनी शुरू की जाएगी। मार्च तक आते आते सत्तानवे मिलियन डोजेस कोविशील्ड की अवेलेबल होंगी किसके पास? सरकार के पास। सॉरी, जून तक आते आते, जून तक कोविशील्ड की सत्तानवे मिलियन डोजेस होंगी सरकार के पास। अभी के लिए कोविशील्ड और कोवैक्सीन मिला के बयासी मिलियन डोजेस सरकार ने अवेलेबल करवा दी किसके पास? लोगों के पास। सत्तानवे मिलियन डोजेस जून तक आएंगी कोविशील्ड की सरकार के पास। इन सत्तानवे में लगभग अड़तालीस मिलियन डोजेस पंद्रह मार्च तक सरकार खत्म कर देगी वैक्सीनेशन में। ये कुछ यहाँ पे फिगर्स हैं। अभी फिगर्स कितने इंपॉर्टेंट है कितने इंपॉर्टेंट नहीं है उसमें जाना जरूरी नहीं है। बेसिकली यहाँ कहा क्या जा रहा है, कहा यह जा रहा है कि इंडिया में सप्लाई बहुत ज्यादा है और वैक्सीन की डिमांड कम है। अगर आप बाकी देशों से इसको कंपेयर करो, जैसे इटली जैसे देशों से कंपेयर करो, तो वहां पे वैक्सीन की सप्लाई कम है और डिमांड ज्यादा है। तो कुल मिला के इंडिया ज्यादा प्रिपेयर हो गया, हालांकि उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं ना कहीं अच्छी बात है। कहीं ना कहीं आगे आने वाले समय में जब वैक्सीन के ऊपर लोगों को कॉन्फिडेंस आ जाएगा तो खुद ही लोग दौड़ दौड़ के वैक्सीनेशन कराने लगेंगे। प्रॉब्लम यह है कि जो सबसे एक्यूट फेज था कोरोना वायरस का इंडिया में, वो फेज ओवर हो चुका है। एक समय था जब कोरोना वायरस के इंडिया में एक लाख डेढ़ लाख केसेस आ रहे थे दिन में, लोग डरे हुए थे। हम लोग उस लेवल से वापस आ चुके हैं, एक डेढ़ लाख केसेस के लेवल से दस हजार के केसेस के आ चुके हैं कि डर काफी कम हो गया है लोगों का। जब याद करिए एक एक लाख, एक एक लाख दस हजार, एक लाख बीस हजार केसेस जब दिन में आ रहे थे, सब डरे हुए थे। अब डर लोगों का थोड़ा कम हो गया है, इसलिए लोग वैक्सीन लेने जल्दी भाग नहीं रहे। अगर ये वो समय होता कि भाई कोरोना वायरस के एक लाख केस दिन में आ रहे हैं तो लोग वैक्सीन लेने दौड़ रहे होते, लेकिन अभी के लिए लोग वैक्सीन लेने नहीं दौड़ रहे हैं, क्योंकि चीजें थोड़ी स्टेबलाइज है और यही एक्सपेक्ट किया जाएगा कि स्टेबलाइज ही रहे। यहाँ पे आई सी एम आर का सेरोलॉजिकल सर्वे के हिसाब से ये बता रहे हैं कि लगभग इक्कीस प्रतिशत आबादी देश की वायरस को एक्सपोज हो चुकी है। प्रॉब्लम यह है कि हमें यह नहीं पता है कि कितने प्रकार के वायरस के म्यूटेशंस मार्केट में घूम रहे हैं। One of the dangerous virus mutations कौन से हैं? तो ई फोर एट फोर के करके एक म्यूटेशन है, एक एन चार सौ चालीस के करके म्यूटेशन है। ये कुछ ऐसे म्यूटेशंस है वायरस के जो भयंकर तरीके से फैल रहे हैं। इंडिया में किस हद तक फैले हैं इसके बारे में कहा नहीं जा सकता। इनमें से एक यू के से आया है, एक साउथ अफ्रीका से आया है। ये म्यूटेशंस डेंजरस हैं। ऐसा बोला जा रहा है कि इन म्यूटेशंस के खिलाफ जो प्रेजेंट वैक्सीन्स हैं शायद वो वैक्सीन्स उतनी इफेक्टिव ना हो। किस हद तक ये यू के वाला जो वेरिएंट है वो इंडिया में फैला हुआ है, इसके बारे में भी अभी कोई प्रॉपर जानकारी है नहीं। तो बेसिकली यहां पे कहा क्या जा रहा है कि सरकार को अभी भी मिशन मोड में काम करना है और मिशन मोड में काम करते हुए सबसे पहले तो सरकार के लिए यह जरूरी है कि वो लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस जगाए वैक्सीन के प्रोसेस को लेके, और उसके लिए ये जो कोवैक्सीन नाम की वैक्सीन है इसका एफिशिएंसी डाटा रिलीज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। प्रॉब्लम यह है कि सरकार कोवैक्सीन का एफिशिएंसी डाटा रिलीज ही नहीं कर रही है and that is very dangerous. ठीक है भाई, अभी तक कोवैक्सीन को आप इतने मेजर स्केल पे एडमिनिस्टर कर रहे हो लोगों के बीच में और आप उसका एफिशिएंसी डाटा रिलीज नहीं कर रहे हो, इसके चलते कुछ अच्छा होने वाला है नहीं। इनफैक्ट जो लोगों का कॉन्फिडेंस है वैक्सीन के अंदर उसको ही आप हटा रहे हो। ये बात यहाँ पे बताई गई है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है endless war, Saudi Arabia should end the blockade of Yemen and start talks with rebel factions. क्या बताया जा रहा है यहाँ पे? सबसे पहले तो इस पर्टिकुलर टॉपिक में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को देख लीजिए जाके। मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं येमेन सिविल वॉर को लेके। यहाँ पे येमेन के बारे में जानकारी, येमेन में ये हाउदी ग्रुप्स क्या है, हाउदी मूवमेंट कैसे आगे बढ़ा येमेन में, येमेन में ये वॉर कब शुरू हुआ, कब से शुरू हुआ, यू एस का क्या रोल है इस वॉर में, सूडान का क्या रोल है, बाइडेन के आने से इस वॉर में कितना फर्क पड़ेगा, कितने लोगों की यहाँ पे जाने जा चुकी हैं, जाने यहाँ पे सिर्फ बमों और बंदूकें से नहीं गई हैं, यहाँ पे जाने बहुत सारी अलग अलग प्रकार की बीमारियों से भी गई हैं। अगर आप बात करो इस पूरे रीजन की तो दो प्लेयर्स यहाँ पे डोमिनेंट है, एक सऊदी अरेबिया एक येमेन। येमेन में ये हाउदी रेबल्स काम कर रहे हैं, ये वाला इलाका, ये वाला इलाकों में स्पेशली लड़ाई बहुत ज्यादा हो रही है। ठीक है, अगर येमेन की इमीडिएट नेबरिंग कंट्रीज आप देखें तो ईस्ट में ओमान है, नॉर्थ में सऊदी अरेबिया है। सऊदी अरेबिया की इमीडिएट कंपनीज अगर आप देखो नेबर में तो इजिप्ट नजर आ रही है, ऊपर की तरफ जॉर्डन नजर आ रही है, इराक नजर आ रही है, इधर की तरफ बहरीन, कतर, यू ए ई, ओमान और नीचे की तरफ येमेन नजर आ रही है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो कि नेबरिंग कंट्रीज हैं, याद रखिएगा। ये जो पहला वाला, अगर मैं आपको दो पॉइंट्स दूं, ये जो स्टेट है इसको मैं बोलता हूं फर्स्ट स्टेट और ये जो दूसरी स्टेट है इसको मैं बोलता हूं सेकंड स्टेट। इन दोनों स्टेट्स के नाम नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए वन और टू के सामने लिख के। कई बार डिस्कस कर चुका हूं बट चलिए ठीक है, एक प्रकार का आपका रिवीजन ही हो जाएगा इस तरीके से। अब शुरुआत करते हैं यहाँ पे चल क्या रहा है। हालांकि अगर आप इस वीडियो को देख चुके हो तो बहुत सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पे रिपीटेड मिलेंगे। बाइडन ने आए हैं और बाइडन के एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ साफ ये अनाउंस किया है कि ये जो यू एस का सपोर्ट था सऊदी अरेबिया, ये जो यमन में वॉर लड़ रहा है, इस यू एस सपोर्ट को बाइडन वापस खींचेंगे। क्यों वापस खींचेंगे? क्योंकि कहीं ना कहीं इस यू एस सपोर्ट के चलते सऊदी अरेबिया एक ऑनस्लॉट कर रहा है यमन के हौदीज के अगेंस्ट, बट उसके चलते सिविलियंस की जानें भी बहुत ज्यादा है जा रही हैं। यमन का एक बहुत बड़े इलाके के ऊपर हाउदी रेबल्स का कंट्रोल हो चुका है और कहीं ना कहीं वो अपने कंट्रोल को छोड़ नहीं रहे हैं, लोगों की जान बहुत जा रही है। तो बाइडन ने बोला है कि हम इस ऑनस्लॉट में सऊदी अरेबिया का सपोर्ट नहीं करेंगे, लेकिन हम सऊदी अरेबिया की मदद करेंगे उसकी सोवरेनिटी को बचाने में। जहां जहां पे सऊदी अरेबिया की सोवरेनिटी को नुकसान है वहां वहां पे सऊदी अरेबिया की मदद करेगा यू एस। ठीक है भाई, यू एस ने पहली बार कब ऑफर दिया था सऊदी अरेबिया को हाउदी रेबल्स के अगेंस्ट? बराक ओबामा के अंदर। बराक ओबामा में शुरू ने सपोर्ट दिया, जब ज्यादा जाने गई तो बराक ओबामा ने अपना सपोर्ट वापस खींच लिया। बाद में डोनाल्ड ट्रंप की सरकार आई और डोनाल्ड ट्रंप का इस पूरे के पूरे रीजन में, इराक और सऊदी अरेबिया वाले रीजन में एक ही एम है कि वो ईरान को कंटेन करना चाहते हैं और ईरान को कंटेन करने के लिए आंख बंद करके डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरेबिया को सपोर्ट कर रहे थे। और कहीं ना कहीं इसके चलते जो यमन की क्राइसिस है ये बहुत ज्यादा एक लिमिट से ज्यादा फैल गई। अब अगर यहाँ पे बात की जाए तो ये जो यमन है, it has become one of the poorest Arab countries, एक ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रोफ में बदल चुका है ये यमन, ठीक है भाई। और इस पूरी की पूरी आप कह सकते हो इवेंट को डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने जाते जाते भी और बुरा कर दिया। हाउदीज को डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया। हाउदीज को बैक एंड से यहाँ पे सपोर्ट कौन देता है? ऐसा बोला जाता है कि ईरान ओपनली सपोर्ट देता है हाउदीज को। हालांकि ईरान ये बोलता है कि हम कोई भी सपोर्ट नहीं देते, बट इन हाउदी रेबल्स के पास ईरान के बनाए हुए बम, बंदूकें पाई जाती हैं, ठीक है। जब डोनाल्ड ट्रंप के स्टेट डिपार्टमेंट ने हाउदीज को एक टेररिस्ट ग्रुप बोला तो बहुत सारे राइट्स ग्रुप ने इसके खिलाफ आवाज उठाई। उन्होंने बोला कि भाई देखिए, यमन के एक बहुत बड़े हिस्से पे हाउदीज का कंट्रोल है, सना जो उनकी कैपिटल है उस पे हाउदीज का कंट्रोल है। तो जब हाउदीज का इतना कंट्रोल है और अगर आप हाउदीज को ही बेसिकली यहाँ पे टेररिस्ट ग्रुप बोल दोगे तो क्या आप इस प्रॉब्लम को, इस कैटास्ट्रोफिक डिजास्टर को रोक पाओगे? नहीं, आप डिजास्टर को रोकने की बात नहीं कर रहे हो, आप इनफैक्ट उसको बढ़ाने की बात कर रहे हो। बाइडन यहाँ पे कुछ अलग करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। वो अलग कितना कर पाएंगे वो एक अलग बात है, बट अभी के लिए बाइडन ने कुछ अच्छे संकेत दिए हैं। बाइडन ने बोला है कि भाई ये जो हाउदीज को टेरर लिस्ट में हमने बताया है, हमको इसको टेररिस्ट की लिस्ट से बाहर निकालेंगे। फिर ये जो मिस्टर ट्रंप की पॉलिसी थी कि कैसे ना कैसे करके ईरान को कंटेन करना है, इस पॉलिसी को बाइडन छोड़ेगा और कहीं ना कहीं एक बैलेंस्ड रिलेशनशिप स्थापित करने की कोशिश करेगा सऊदी अरेबिया के साथ भी और ईरान के साथ भी। अगर आप बात करो तो बाइडन के आते ही सऊदी अरेबिया ने ये जो चार साल लंबा ब्लॉकेड लगा रखा था कतर के ऊपर, वो भी हटाया। इसके चलते कतर के जो रिश्ते थे ईरान के साथ वो बहुत ज्यादा अच्छे हो गए थे। अगर आप यहाँ पे मैप देखो तो इस हद तक प्रेशर लगा दिया था यहाँ पे कतर के ऊपर कि कतार सऊदी अरेबिया, यू ए ई इन सब के एयर स्पेस को भी इस्तेमाल नहीं कर पा रहा था, तो वो ईरान के एयर स्पेस को इस्तेमाल कर रहा था। तो कहीं ना कहीं कतर काफी परेशान हो गया था, बट कतर बकल डाउन नहीं हुआ यहाँ पे। तो सऊदी अरेबिया ने उसके ऊपर सैंक्शन जरूर लगाए, पर उससे होना हुआ कुछ भी नहीं। अब अगर आप यमन की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की बात करो तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ना यमन का, वो किसी भी प्रकार से सॉल्व होता नजर नहीं आ रहा है। जो सऊदी बैक्ड गवर्नमेंट है, प्रेसिडेंट अब्दारुदू मंसूर हादी की, किसी भी प्रकार से ये जो हादी की गवर्नमेंट है ये वापस आएगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। मंसूर हादी खुद भाग के आपकी सऊदी अरेबिया में छुपे बैठे हैं, ये अपने देश में रह तक नहीं रहे। यमन के एक बहुत बड़े इलाके पे इंक्लूडिंग their capital सना, ये ये आपका हाउदीज का ऑलरेडी कंट्रोल हो चुका है। और ये जो प्रेसिडेंट अब्दर्रा बदू मंसूर हादी की जो सरकार है, this is just a nominal और सिंबॉलिक सरकार, एक्चुअली में ऑन ग्राउंड इनके पास कोई भी ताकत नहीं है। पांच साल तक ये वॉर दो हज़ार चौदह पंद्रह में शुरू हो गया था, दो हज़ार बीस में यू ए ई इस वॉर से बाहर निकल गया। अब यमन की जो पॉलिटिक्स है वो अंदर से बहुत फ्रैक्चर्ड है, बहुत टूटी हुई है। ये मैंने आपको यमन सिविल वॉर वाली वीडियो में बता रखा है, इस वीडियो में मैंने आपको समझा रखा है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यमन नाइनटीन नाइंटी से पहले दो अलग अलग भागों में डिवाइडेड था। एक भाग था साउदर्न यमन वाला, उस साउदर्न यमन वाले भाग को फिर से अलग करने की बात कर रहा है एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है साउदर्न ट्रांजिशन काउंसिल। ये साउदर्न ट्रांजिशन काउंसिल कहीं ना कहीं चाहता है कि भाई ये जो साउदर्न पार्ट ऑफ यमन है इसको अलग कर दिया जाए और उसको एक इंडिपेंडेंट एंटिटी बना दिया जाए, जैसा कि उन्नीस सौ नब्बे से पहले था। तो यमन के अंदर बहुत सारे अलग अलग फैक्शन है जो आपस में एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। इस प्रॉपर केओस के चलते ऑलरेडी दस हजार लोगों की जानें जा चुकी हैं इन अटैक्स में बम वगैरह की वजह से, और हजारों की जानें तो बीमारियों की वजह से जा चुकी हैं। और प्लस सऊदी अरेबिया के हालात भी यहाँ बहुत अच्छे नहीं है। सऊदी अरेबिया के ऊपर लगातार ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं। समझिए, हाउदीज तो परमानेंट वॉर में रह ही रहे हैं, कहीं ना कहीं सऊदी अरेबिया भी परेशान है। सऊदी अरेबिया का जो साउदर्न हिस्सा है ना, वहां पे अब हाउदीज लगातार रॉकेट और ड्रोन अटैक कर रहे हैं, तो सऊदी अरेबिया खुद ही परेशान, अब क्या करें। ओके, तो कहीं ना कहीं इसीलिए जो बाइडन ने बोला है कि सऊदी अरेबिया के ऊपर ये जो हाउदीज का ऑनस्लॉट हो रहा है इसमें हम सऊदी अरेबिया की मदद भी करेंगे। तो कुल मिला के यहाँ पे ये जो लड़ाई हो रही है इसको एक नया डायरेक्शन मिल सकता है बाइडन के चलते। हालांकि यू एस ने जो सपोर्ट बंद किया है सऊदी अरेबिया की तरफ, ये बहुत लेट बंद हुआ है। अब जो यमन की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है वो काफी फ्रैक्चर्ड हो गई है, काफी आपस में बढ़ गई है। इसको रिजॉल्व करने के लिए एक बहुत इनहेंस्ड, आप कह सकते हो कि इंटर एक बहुत इनहेंस्ड इंट्रोस्पेक्शन चाहिए, बहुत हाई लेवल पे एक दूसरे के साथ बातचीत होनी चाहिए। बहुत अलग अलग जो फैक्शंस है, जैसे साउदर्न ट्रांजिशन काउंसिल, हाउदीज, फिर बहुत अलग अलग प्रकार के फैक्शंस है आपके यमन के अंदर, फिर आपका यू ए ई, फिर यू एस ए, सऊदी अरेबिया, ये सब साथ बैठ के जब बात करेंगे तब सो शायद कोई एग्रीमेंट निकल के आ जाए। और यहाँ पे ईरान की तरफ से भी एसेंट आना चाहिए तभी कोई एग्रीमेंट हो पाएगा। अगर ईरान की तरफ से एसेंट नहीं आना आया तो और प्रॉब्लम आगे बढ़ाने वाली है। तो ये है पूरा का पूरा दोस्तों इस पूरे टॉपिक का एनालिसिस। जिस वीडियो को मैंने आपको रेफरेंस दिया है उस वीडियो को और देख लीजिए, आपको काफी और चीजें क्लियर हो जाएंगी यमन सिविल वॉर को लेकर। फाइनली चलते हैं अपने आखिरी आर्टिकल की तरफ, fuzzy law, unclear jurisdiction, trampled rights.
The legal regime that enables the government to block websites needs urgent reform. यहाँ पे बात की जा रही है section sixty nine A of the Information Technology Act. उसके ऊपर बाद में आते हैं, पहले देखते हैं बैकग्राउंड क्या है। बैकग्राउंड ये है कि एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस को फार्मर प्रोटेस्ट तो चालू ही थे और वायलेंट इंसिडेंट की रिपोर्ट भी आई थी जनवरी छब्बीस को। एकदम से हुआ ये एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस को कि बहुत सारे twitter अकाउंट्स बैन हो गए। इसमें कैरावन वैक्सीन का twitter अकाउंट था, एक्टर सुशांत सिंह का twitter अकाउंट था, किसान एकता मोर्चा हैंडल का twitter अकाउंट था। ये twitter अकाउंट्स एकदम से बैन हो गए। अब लोगों के अंदर एक कंफ्यूजन की स्थिति आई कि ये जो twitter अकाउंट बैन हुए हैं ये twitter ने खुद से कर दिए या सरकार के कहने पे twitter अकाउंट बैन किए गए। शुरुआत में क्लियर नहीं था कि twitter ने इन अकाउंट्स को बैन किया है या सरकार के कहने पे बैन हुआ है या फिर कोर्ट के कहने पे बैन हुआ है, किसी को नहीं पता था। बाद में जब ज्यादा अपोजिशन बढ़ा तब सरकार ने क्लियर किया कि सरकार ने इन्वोक किया है section sixty nine A of the Information Technology Act और इस एक्ट के चलते सरकार ने twitter को इंस्ट्रक्शंस दिए कि तुम बंद करो इन अकाउंट्स को। और इन अकाउंट्स को बंद करने की एक और वजह थी क्योंकि एक हैशटैग यहाँ पे वायरल हो रहा था जिसका नाम था मोदी प्लानिंग फार्मर जेनोसाइड। अब बेसिकली ये हैशटैग डेंजरस है। मोदी मतलब देश का प्रधानमंत्री फार्मर्स का जेनोसाइड करना चाहता है, उनको मारना चाहता है। जेनोसाइड तो हिटलर ने किया था भाई ज्यूज के अगेंस्ट, ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। तो अगर ये स्टेटमेंट कहीं ना कहीं ट्रेंड कर रहा है, इसको रोकना बहुत जरूरी है, as simple as that. Freedom of speech के नाम पे आप मोदी प्लानिंग फार्मर जेनोसाइड नहीं फैला सकते, एज सिंपल एज that. तो ये पब्लिक ऑर्डर का थ्रेट है और सरकार ने सेक्शन सिक्सटी नाइन ए को इन्वोक किया। बट प्रॉब्लम ये है कि सेक्शन सिक्सटी नाइन ए को इन्वोक करते समय ऐसे बहुत सारे twitter अकाउंट्स को भी बैन कर दिया गया जो इस हैशटैग का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। जैसे कि कैरावन ग्रुप का जो twitter अकाउंट है वो इस हैशटैग का इस्तेमाल नहीं कर रहा था। तो जो अकाउंट्स इस हैशटैग का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे, अगर आपने उसको बैन किया है तो कहीं ना कहीं आपने सेक्शन सिक्सटी नाइन ए का गलत प्रयोग किया है और इसीलिए बेसिकली यहां पे सरकार को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। अब एक फरवरी को twitter ने इनको ब्लॉक किया, बाद में twitter ने इनको रीस्टोर भी कर दिया। जैसे ही twitter ने इनको रीस्टोर किया, सरकार की तरफ से एक नॉन कॉम्प्लियंस नोटिस गया twitter की तरफ कि आप लोग सेक्शन सिक्सटी नाइन ए का वायलेशन कर रहे हो और इसके लिए आपको प्रोसिक्यूट भी किया जा सकता है। बहुत लंबे समय तक, मतलब लगभग चौबीस घंटे तक सरकार की बात twitter ने नहीं मानी। बाद में twitter ने इन पोस्टों को हटाया। दस फरवरी को twitter ने एक ब्लॉग पोस्ट पब्लिश किया और twitter ने बोला कि ये जो सरकार की तरफ से हमको ऑर्डर आया था ना एक फरवरी को कि इन twitter अकाउंट्स को बैन करो, ये ऑर्डर सही नहीं था। This order was in violation of Indian law, this order was in violation of constitutional guarantee of the freedom of speech. ये twitter बता रहा है हमारी भारत सरकार को। हालात इतने खराब हो गए हैं, समझ गए। अब बेसिकली इस आर्टिकल में यही बात की गई है कि सरकार ने यहां पे जो twitter के अगेंस्ट किया है और twitter ने यहाँ पे जो किया है सरकार की बात ना मान के, वो सही किया या गलत किया। सरकार ने पहले सिक्सटी नाइन ए के अंदर कुछ अकाउंट्स को ब्लॉक करवाया, twitter ने ब्लॉक कर दिया, बाद में twitter ने इस अकाउंट्स को रिवोक किया, सरकार ने twitter को वार्निंग इशू की। कुल मिला के ये सब कुछ जो हो रहा है कितना सही है कितना गलत है, इसके ऊपर एक बहस देखनी जरूरत है। सबसे पहले यहाँ पे लीगल स्ट्रक्चर को तीन पॉइंट से देखा जा रहा है, और उससे भी पहले यहाँ पे देखिए ये जो सोशल मीडिया है, यहाँ पे twitter की बात हो रही है, ये twitter फ्रीडम ऑफ स्पीच के लिए एक बहुत अच्छा जरिया है, हम इस बात को मानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं twitter और सरकार के बीच में एक झड़प होती नजर आ रही है। तो प्रॉब्लम यह है कि अभी की सरकार को सेंसरशिप प्रो देखा जा रहा है, मतलब वो गवर्नमेंट की तरह देखा जा रहा है जो सेंसरशिप करती है। अब बात यह है कि किस हद तक ये जो twitter जैसे ऑर्गेनाइजेशन है वो सरकार को अपोज करने के लिए सामने आएंगे, इस पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इंडिया में इंडिया की सोवरेनिटी का नाम लेके सरकार किस हद तक चीजों को रोक सकती है और किस हद तक twitter सरकार को रेजिस्ट कर सकते हैं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और किस हद तक लीगल एक्शन सरकार twitter के अगेंस्ट ले सकती है। तीन पॉइंट्स यहां पे निकल के आते हैं। अभी के लिए जो लीगल ये स्ट्रक्चर है section sixty nine A of the Information Technology Act के थ्रू, इसमें पहली चीज तो ये है कि ये सेक्शन सिक्सटी नाइन ए सेंसरशिप को सरकार के लिए बहुत आसान कर देता है और इसमें सरकार का कोई खर्चा भी नहीं आता। ठीक है भाई, तो इस सेक्शन सिक्सटी नाइन ए के अंदर सरकार को ताकत मिलती है कि वो किसी भी twitter जैसे इंटरमीडिएरी को बोल सकता है कि इस कंटेंट को ब्लॉक करो और twitter उस कंटेंट को ब्लॉक कर देगा। यहां पे स्पीच का सेंसरशिप होता है तो कोई बात नहीं, सरकार इस ऑप्शन को क्यों रिजॉर्ट कर रहा है, क्योंकि सरकार को लगता है कि भाई unity and integrity of India के प्रति कोई चीज प्रीजुडिशियल है तो उसको हम ब्लॉक कर सकते हैं। तो पहली चीज सरकार के लिए जो सिक्सटी नाइन ए के अंदर जो ब्लॉकेज है ये बहुत कॉस्ट इफेक्टिव है और सरकार को कोई खास रीजन देने की यहाँ पे जरूरत भी नहीं है। दूसरा क्या बोला जा रहा है, the confidentiality requirement means that the users will not even know why their account has been blocked. जिस पर्टिकुलर twitter यूजर का या किसी भी सोशल मीडिया के यूजर का अकाउंट ब्लॉक हुआ है, उसका अकाउंट को ब्लॉक किया गया, इसके बारे में भी जल्दी पता नहीं चल पाएगा उस यूजर को। तो ये जो कॉन्फिडेंशियलिटी वाली रिक्वायरमेंट है ये सरकार को बहुत फेवर करती है, मतलब सरकार चीजें ब्लॉक कर रही है और ब्लॉक करने के लिए सरकार को कोई वजह देने की भी जरूरत नहीं है। और तीसरी चीज है, there are no procedural safeguards, कोई भी प्रोसीजरल सेफगार्ड नहीं है, यानी अगर किसी का अकाउंट ब्लॉक हुआ है तो वो अपने अकाउंट को अनब्लॉक करने के लिए तुरंत क्या कर सकता है, इसका कोई प्रॉपर सिनेरियो नहीं है। एक ही सिनेरियो है कि आप जुडिशरी में जाइए और जुडिशरी में जाके आप अपनी अपील फाइल करिए कि भाई मेरे साथ ये ये अत्याचार हुआ है, मुझे इंसाफ मिले। जुडिशरी बाद में जब twitter को ऑर्डर देगा कि हाँ भाई इसके अकाउंट को अनब्लॉक कर दो, तो अनब्लॉक कर दिया जाएगा। ये सब बातें यहाँ पे निकल के आ रही। तो कुल मिला के जो रूट ऑफ the problem है, वो रूट ऑफ the problem क्या है? रूट ऑफ the problem है आपका section sixty nine A of Information Technology Act. This is basically the root of the problem.
अब इस रूट ऑफ the problem की जड़ क्या है? इस रूट ऑफ the problem की जड़ है श्रेया सिंघल केस। अगर आप श्रेया सिंघल केस की बात करो सुप्रीम कोर्ट के, तो श्रेया सिंघल केस में सुप्रीम कोर्ट ने section sixty six A of the Information Technology Act को अनकॉन्स्टिट्यूशनल माना, लेकिन section sixty nine A of the Information Technology Act दो हज़ार और इसके अंदर जो ब्लॉकिंग रूल्स थे जिसके चलते ऐसी चीजें जो हमारे देश की यूनिटी इंटीग्रिटी के अगेंस्ट है उनको सरकार ब्लॉक कर सकती है, इसको लीगल माना किसने? सुप्रीम कोर्ट ने अंडर सेक्शन सिक्सटी नाइन ए। तो भाई कहीं ना कहीं सिक्सटी सिक्स ए को तो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से स्ट्रक डाउन कर दिया कोर्ट ने, लेकिन कोर्ट ने सिक्सटी नाइन ए को अलाउ किया। हालांकि सिक्सटी नाइन ए को और ब्लॉकिंग ऑर्डर्स को अलाउ करते वक्त यह भी बोला गया कि भाई अगर कोई ब्लॉकिंग ऑर्डर गलत तरीके से लगाया जाता है, अगर सेक्शन सिक्सटी नाइन ए को गलत तरीके से लगाया जा सकता है तो आप जुडिशरी के पास जा सकते हो, आप हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास आ सकते हो अपनी पिटीशन लेके। लेकिन अब यहां पे एक और इल्जाम लगा रहा है ऑथर। ऑथर ये बोल रहा है कि भाई आज की डेट में जो जुडिशरी है ना, वो जुडिशरी तो प्रो गवर्नमेंट हो रही है। मतलब ऑथर यहाँ पे जुडिशरी के ऊपर भी इल्जाम लगा रहा है। तो कुल मिला के जुडिशरी द्वारा लाए गए श्रेया सिंघल केस को ऑथर कोट करके बोल रहा है कि श्रेया सिंघल केस जो दो हज़ार पंद्रह में आया था उसमें सेक्शन सिक्सटी सिक्स ए को सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला, बट सेक्शन सिक्सटी नाइन ए को और ब्लॉकिंग रूल्स को सही बोला। लेकिन अगर सेक्शन सिक्सटी नाइन ए और ब्लॉकिंग रूल्स गलत तरीके से लगाए गए तो आप जुडिशरी के पास आ सकते हो। But author at the same time यहाँ पे ये बोल रहा है कि जुडिशरी इस समय पे एग्जीक्यूटिव का सपोर्ट, सरकार का सपोर्ट ज्यादा कर रही है और न्यूट्रल तरीके से डिसीजन नहीं दे रही है। तो कुल मिला के सेक्शन सिक्सटी नाइन ए के अगेंस्ट एक इफेक्टिव चेक होना चाहिए जो कि अभी के लिए प्रेजेंट नहीं है। और अभी की सिचुएशन इतनी खराब है, ऐसा ऑथर का बोलना है कि twitter जैसे जो बड़े मीडिया हाउसेज हैं केवल वही फ्रीडम ऑफ स्पीच को यहाँ पे सेफगार्ड कर पा रहे हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच वायलेट हो रहा है, ऐसा ये ऑथर ने यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है। इस फ्रीडम ऑफ स्पीच के वायलेशन को बचाने के लिए हमारे पास कोई सेट प्रोसीजर है नहीं और जुडिशरी इस समय पे एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर का साथ दे रही है। अब ये इल्जाम यहाँ पे ऑथर लगा रहे हैं, किस हद तक इल्जाम सही है या गलत है, आपको इस पे दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। आपका दिमाग ये बोलना चाहिए कि भैया Shreya Singhal case supreme court में section sixty six A of the I T Act को स्ट्रक डाउन किया था सरकार ने, बट सेक्शन सिक्सटी नाइन ए और ब्लॉकिंग रूल्स को स्ट्रक डाउन नहीं किया। अगर वो रूल्स इंप्लीमेंट किए गए हैं कुछ पर्टिकुलर सिचुएशंस के लिए, वो सिचुएशंस है भाई यूनिटी और इंटीग्रिटी बची रहनी चाहिए, पब्लिक ऑर्डर बचा रहना चाहिए, फॉरेन नेशंस के साथ रिश्ते बचे होने चाहिए, तो इस प्रकार के बेसिस पे सेक्शन सिक्सटी नाइन ए को जस्टिफाई किया गया था। बहस बहुत बड़ी चल रही है कि twitter ने सही किया या twitter ने गलत किया, इसके ऊपर मेंस में सीधा सीधा सवाल बन सकता है, चूंकि टॉपिक बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। सारे स्टैटिस्टिकल पॉइंट्स और सारे इंपॉर्टेंट आप फैक्ट्स मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। इसके रिस्पेक्ट में आपसे ये बोलूंगा कि आप ना twitter को सही बोले और ना ही सरकार को पूरी तरीके से जस्टिफाई करें। देखिए, मोदी प्लानिंग फार्मर जेनोसाइड, ये हैशटैग गलत है और फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे आप इस प्रकार के हैशटैग को ट्रेंड नहीं कर सकते, ये बात सही है। लेकिन एट the same time जो लोग इस हैशटैग का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे, जो लोग प्रॉपर तरीके से अपने बातों को twitter के थ्रू बोलने की कोशिश कर रहे थे, उनके अकाउंट भी सरकार को ब्लॉक नहीं करने चाहिए थे। तो सरकार ने भी गलत किया है और कहीं ना कहीं ये जो एजिटेशन करने वाले लोग हैं इन्होंने भी गलत किया। तो एक बैलेंस्ड अप्रोच की जरूरत है और ये बैलेंस्ड अप्रोच जुडिशरी ही लेके आ सकती है। कुछ इस प्रकार का जवाब आप लिख सकते हो। So thank you for watching this video friends. I hope आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, आपके व्यू पॉइंट से मुझे पता चलता है, एंगेजमेंट भी बढ़ता है, और लाइक बटन जरूर दबाइएगा चैनल पे। Thank you for watching this video friends, have a great day.